जिन व्यवस्ताओं के, जिन सुविधाओं के, जिस प्रकार के गवर्नन्स की आवशक्ता होती हैं, हम इन मुल्भूत सुविधाओं के सैचुरेशन का यूग के रुपे उसको परिवर्टित करना चाहते हैं आधनिय सभाफती जी, आने वाले पांच बर्स, गरीबों के खिलाफ, निर्णायद, लड़ाई के हैं आने वाले पांच बर्स, गरीबी के खिलाफ, गरीबों की लड़ाई, और मैं मांगता हूँ गरीब जब गरीबी के खिलाफ लड़ाई के लिए, एक सामर्त के साथ खड़ा हो जाता है गरीबों की गरीबी के खिलाफ के लड़ाई, सभलता को प्राफ्ट करती है और इसलिए, आने वाले पांच साथ, गरीबी के खिलाफ लड़ाई के, मिरनायक बर्षा है और ये देश गरीबी के खिलाफ लड़ाई में वीज़ाई होकर के रहेगा ये पिछले गर्षान के अनुभाव के आधार पर, मैं बहुत इस बात से कह सकता है आधनिया सभापती की, जब देश दूनिया की तीसरी बड़ी एकोनोमी बनेगा तो इसका उलाव, इसका प्रभाव जीवन के हरक्षेत्र पर पड़ने वाला है विकास के विस्तार के अनेक आउसर उपलब्त होने वाले हैं और इसलिए जब हम दुनिया की तीसरी नंबर की एकोनोमी बनेगे तब भारत के हर्सकर पर सकारात्मक प्रभाव तो होगा लेकिन वैश्वित परिवेश में अभुत्पुर्व प्रभाव पैदा होने वाले हैं